हुआ है आपका स्वागत है मेरा नामे डॉक्टर दीपक किलेकर में मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन तथा व्यसंद मुक्ति तग्यों महाराष्ट में अकोला में बैट्किस करता हूँ मेरे पास में आया है कि करीब 25-26 साल का होंगा बोले मुझे नपुन सकत वाया हुआ है मैं बहुत है कि सुबह जब मैं उट्टा हूँ तो पहले मुझे मुझे मौर्णी इरेक्शन आते थे सुबह सुबह कट्रौता लिंग में आती थी और अभी पिछले 2-3 मेने से लिंग मे ठाथी ने और इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि मैं नपुन absor कान अभी ऐसा तो नहीं आती तो नहीं आती उसमें क्या प्रॉब्लेम आपने कभी कुछ ठेस्स करके देगा है कहीं गए है यहां फिल हो गया क्या हूआ कि कुछ भी तो नहीं होगा avoir both ya यह बीच में भी देख लिया कि विख में अगया कई ट्रेवल लागता था तो इरेक्शन आता था अब वह बीलकुल लिए रहा हुआ नक्रूब अ हुआ क्या हए उसने नहीं ही मतलब दिर्वाचा बंद नहीं था उतने में मतलब दरवाटा बनने था उतने में उसकी मा अंदर अगई और लुद्य इस लागा और चली गई और इसको ऐसा लागा कि मैंने बहुत कुछ गलत काम किया यह करना नहीं था क्योंकि हस्तमिन के बारे में लोगों की दिमार में बहुत कुछ खराबी है घलत फेमिया है और उसमें फिर अच्छा नहीं है वगरे वगरा जो मैंने पहले वीडियो में बताय हुआ है अ और यह शादी के पहले तो बिल्कूल यह ऐसा करने ही नहीं चाहिए पिताजी को मालूम नहीं हमारे देश में इतना अज्यान है कि वह अज्यान कि हमारे लोग जो पेशन नहीं हो पेशन बनते रहते है बनलब जो अच्छा चल रहा था उसका उसकी माने पिताजी को बोला प्शले तीन मेहने से मैं अच्छा नहीं हूँ मैं ने कुछ तब गलत काम किया वह करना ठीक नहीं था वह दिमाग में इतना उसके पर विश्वास हो गया कि वह मुझे तेस्ट करने के लिए गया, कि अभी मैं टेस्ट करता हूँ, अब आप देखो, जब सेक्स के बाद में आप कभी भी टेस्ट करने जाते हो, तो दिमाग में क्या है, दिमाग में टेंशन है, होगा ने होगा, होगा ने होगा, मतलब अपना मन कहा है, विचार कहा है, अपना बिल्कुल होता ही नहीं।क जब सेक्स करते हैं तो पूरा आपका ख्याल कि सामने वो ब問 उसके साथ में आपको एक्साइट कर रहे और आप हूँ गयाnd सामने उसके साथ में वह व्यक्तिय आपके साथ में लिंक के उपर है तो कजillar आण Grukov को लिए और टोन जब हां तो यह जब मैंने उसको समझाने पूरारसे नहीं एक कोई गलत नहीं ही खराभी नहीं उसको सब पुरा काउंसिलिंग किया उसको मैंने मेरे पुरे वीडियोस देखने के लिए कहा और वो ठीक अभी मुझे समझ में आ गया मैं आपको मिलता हूँ बोले कुछ दवाई देया तो मानने के लिए कुछ दवाई की जरूत नहीं है एक दवाई मतलो कि इसने दिया तो भी मतले ना दवाई वो नॉर्मल हो जाएंगा कुछ चिंता म नहीं देंगे उसकी चिंता नहीं करेंगे इरेशन आपिया पाना चल हो जाएगा तो यह पराडॉक्सिकल है यह उसको समझाए के दिया और वो शान्ति से घया कोई दिन बाद में मुझे मिलने के लिए बोले ने भी ठीक है कोई प्राब्लम ने जब से आपने मेरे को समझा के दिया तब से तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा और अभी मैं अच्छा जिवन जी रहा हूं वीडियो आपको अच्छा लगा तो जरूर शेयर करो सब्सक्राइब करो लाइक करो थैंक्यू बेरी मच्छ झाल